हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल Daynight Classes पे। तो देखिए, हिंदी की हम क्लास देने जा रहे हैं। ये आपको RO/ARO के जो छात्र पढ़ाई कर रहे हैं, उसकी तैयारी कर रहे हैं, उसके लिए। तो देखिए, ये पेपर 2020 का है, ये, ये क्वेश्चन आ चुके हैं। तो किसी भी एग्ज़ाम को देने के लिए सबसे पहले उसके परीक्षा पैटर्न को और उसके क्वेश्चन के पैटर्न को समझना पड़ेगा कि किस प्रकार के प्रश्न, क्योंकि कोई भी सब्जेक्ट हो उसका लेवल होता है, मीडियम, हाई, और प्रश्नों की प्रकृति को समझना कि किस प्रकार के प्रश्न कितना डीप से क्या है। तो वही हम आपको देखिए जो सॉल्व करा रहे हैं पेपर, ये जो आ चुका है पेपर, इसी को हम एक बार देखेंगे। और हम आपको RO/ARO की जो क्लास शुरू कर रहे हैं, इसमें हम ये चाहते हैं कि आप अधिक से अधिक लोग विद्यार्थी इससे जुड़ें और हमारी जो क्लास का लाभ उठाएं। ठीक, तो हम क्या करेंगे, सीरीज हम वो चला रहे हैं, शुरू कर रहे हैं जो क्वेश्चन आ चुके हैं RO/ARO में। जैसे आपको पता है हिंदी आनी है और जीके है, सामान्य जानकारी, जनरल अवेयरनेस, करंट अफेयर, ये दो सब आएगा आपका। 60 नंबर की आएगी हिंदी। ठीक, तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं कैसे प्रश्न आए थे। पहले हम आपको मॉडल पेपर कराएंगे जो परीक्षाएं हो चुकी हैं RO/ARO की। ठीक, उसके बाद हम आपको कराएंगे प्रैक्टिस सेट और टेस्ट सीरीज और क्वेश्चन जिस प्रकार से एक्सप्लेनेटरी आते हैं। ठीक है, एक्सप्लेन करके बताएंगे आपको। तो शेयर कर दीजिएगा अधिक से अधिक उन छात्रों को जो RO/ARO की तैयारी के लिए जुटे हुए हैं। ठीक है, फॉर्म जुलाई में आना है। तो शुरू करते हैं। देखिए कैसे प्रश्न आए थे हिंदी में, सामान्य हिंदी में सेकंड पेपर में। देखिए पूछा गया था आपका भौतिक का विलोम, 2020 का सेट है ये हिंदी का, RO/ARO। ठीक है, चलिए भौतिक का विलोम शब्द है, भौतिक का क्या है, भौतिक का क्या विलोम शब्द है? देखिए भौतिक का हो जाएगा, बिल्कुल सही कह रहे हैं, आध्यात्मिक होगा, ए ऑप्शन सही है इसका। ठीक, हम आपके आंसर बताते चल रहे हैं। भौतिक का आध्यात्मिक और प्राची शब्द का विपरीत बताइए। प्राची शब्द का विपरीत क्या है, ये पूछा गया था 2020 में प्राची का। ठीक, तो नए शब्द आ रहे हैं, देख रहे हैं आप, प्राची है, समिष्ट है, इस तरह के जो जनरल शब्द नहीं है, विलोम और विपरीतार्थी जो आ रहे हैं वो अलग। प्राची का विलोम क्या होगा, प्रतीची, नोट कर लीजिए, प्राची का विलोम प्रतीची। ठीक, बी विकल्प। समिष्ट का विलोम क्या होगा, समिष्ट का पूछा गया था 2020 में, समिष्ट का हो जाएगा व्ययिष्ट। नोट कर लीजिए, क्वेश्चन रिपीट भी हो जाते हैं, इसीलिए हम आपको मॉडल सेट की शुरुआत कर रहे हैं कि आपको आइडिया भी हो जाए और क्वेश्चन की प्रकृति समझ में आए। रिपीट क्वेश्चन अगर कोई आए तो मिल जाए आपको। समिष्ट का क्या होगा, व्यशिष्ट, व्यष्ट। अगला देखिए, निम्नलिखित में से विलोम शब्दों की दृष्टि से एक युग्म गलत है। एक युग्म इसमें गलत है, एक पेयर गलत है, बाकी विलोम सब सही है। ठीक, तो इसमें क्या होगा ऑप्शन आपका, देखिए चौथे का होगा, आप खुद भी लगाने का प्रयास करिए। आग्रह का विग्रह ये गलत है, आग्रह का विग्रह गलत है। विधि का निषेध सही है, आह्वान का विसर्जन, अमी का हलाहल।
अगला, विलोम शब्द की दृष्टि से इसमें से कौन सही युग्म है? अब बताना है कौन सा सही युग्म है विलोम शब्द की दृष्टि से। सही कौन सा है? आदर्श, आदृत्य का निरादृत्य, नोट कर लीजिए, सी ऑप्शन होगा, आदृत्य का निरादृत्य। अगला है शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन करिए। शुद्ध, शुद्ध कौन सा शब्द इसमें शुद्ध है? देखिए इसमें है आपका डी, देदीप्यमान, ये है डी ऑप्शन आपका सही है, देदीप्यमान ये सही है, डी ऑप्शन। अगला, निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द अशुद्ध कौन सा है? कौतूहल शुद्ध है, निरपेक्ष शुद्ध है, अनधिकार होता है, शुद्ध है। ये ये पौराणिक गलत है, क्या होना चाहिए? पौराणा में छोटी की मात्रा होना चाहिए, तो गलत कौन सा है? डी है आपसे। हम्म, ये कितने अच्छे अच्छे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, गए थे, लेबल है क्वेश्चन का। निम्नलिखित सब वाक्यों में शुद्ध वाक्य है, कौन सा वाक्य शुद्ध है ये बताइए, कौन सा वाक्य? मुझसे यह काम संभव नहीं हो सकता, या बिल्कुल भी बात नहीं करना चाहता, यह कविता अनेक भाव प्रकट करती है, ये आपका शुद्ध है, सी। हम केवल आंसर बता रहे हैं आपको, यह कविता अनेक भाव प्रकट करती है, ये वाक्य शुद्ध है, ठीक, बाकी सब गलत हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित वाक्य, निम्नलिखित में से एक वाक्य शुद्ध है, वह है, एक वाक्य शुद्ध है, वो कौन सा वाक्य है? देखिए ये आपका है ग्यारह, डी। डी में इसके बावजूद हम लोगों से हिंदी लिखने में बहुत सी भूलें हो जाती हैं। देखिए इस वाक्य में क्या है, बहुत के साथ भूलें लगेगा, बहुत भूलें, ये डी ऑप्शन है, इसमें बहुत भूल है, बहुत भूल गलत हो जाएगा, बहुत भूल नहीं होगा, बहुत भूलें होगा। तो इसमें सी वाले में क्या है, इसमें भी बहुत भूल है तो दो तो कट गए, ठीक। इसमें देखिए बहुत भूलें हैं, लेकिन इसमें गलती क्या है, हम लोगों से, हमसे, हमसे नहीं, हम लोगों से, हमसे नहीं होगा, जब संयुक्त रूप से कहना हो तो क्या कहेंगे, हम लोगों से, तो आपका उत्तर क्या होगा, उत्तर होगा डी। इसके बावजूद हम लोगों से हिंदी लिखने में बहुत भूलें, बहुत भूले का भी बहुवचन बनाएंगे। चलिए अगला क्या, अशुद्ध वाक्य, वाक्य का चयन करना था, कौन सा वाक्य अशुद्ध है? पुलिस द्वारा डाकुओं का पीछा किया गया, क्या है ये? ये वाक्य शुद्ध है, ठीक है। और देश की वर्तमान मौजूदा, देखिए इसमें इसमें इस ऑप्शन में देश की वर्तमान मौजूदा, बी ऑप्शन गलत है, वर्तमान भी लिखा है और मौजूदा भी लिखा है, तो एक साथ एक ही अर्थ देने वाले दो शब्दों का प्रयोग नहीं करते हैं। तो इसमें क्या हो जाएगा विकल्प, विकल्प हो जाएगा बी, ठीक।
तो आपका क्या हो जाएगा? ये बी ऑप्शन आपका गलत है, उत्तर बी है। परंपरा से चली आ रही बात, परंपरा से चली आ रही बात, कोई ऐसी बात जो परंपरा से ही चली आ रही उसको क्या क्या बोलेंगे? प्रतिश्रुति, अनुलोम, प्रतिलोम, अनुश्रुति। विकल्प नंबर डी हो जाएगा। जिसके पास कुछ ना हो उसके लिए क्या कहेंगे? देखिए जिसके पास कुछ ना हो ना उसको गरीब तो बिल्कुल भी नहीं कहना है। ये दे देते हैं निर्धन का धनी, वो तो सही है निर्धन का धनी, लेकिन जिसके पास कुछ भी ना हो, अगर मान लीजिए यहाँ पर दिया गया हो गरीब, ठीक है, असमर्थ की जगह गरीब दिया होता, ठीक है, तो विद्यार्थी कंफ्यूज हो सकते हैं। अकिंचन जो शब्द होता है, अकिंचन का मतलब होता है जिस गरीब के पास देखिए थोड़ा बहुत तो कुछ होता है, अकिंचन का मतलब है उसके पास कुछ भी नहीं होता, उतना खाने भर का जितना गरीब के पास होता है। जब किसी के पास कुछ भी नहीं हो, गरीब के पास तो होता है, तो उसको उसके लिए अकिंचन एक अलग शब्द प्रयोग करते हैं, ठीक। अगला देखिए, स्वाद से उत्पन्न होने वाला वाक्यांश के लिए शब्द है। स्वाद से का, देखिए ये तो सरल है, स्वाद से उत्पन्न होगा स्वेदज बोलते हैं। और अपर अपरिणीत शब्द, ये जो अपरिणीत शब्द है किस वाक्यांश के लिए प्रयुक्त होता है? आप अपरिणीत किसके लिए प्रयोग होता है? अपरिणीत देखिए जिसका है परिणाम नहीं, ये नहीं है, जिसका विवाह ना हुआ हो, ठीक, उसके लिए क्या हो, शब्द यूज होता है? अपरिणीत। अच्छी चीज़ें हैं, मालूम आपको ना हो जो तो कुछ नोट करते रहिएगा। अपरिणीत जिसका विवाह ना हुआ हो। चलिए, निम्नलिखित में से किस वाक्यांश के लिए दुर्निवार शब्द प्रयुक्त होता है? मतलब ये जो वाक्यांश के लिए एक शब्द है दुर्निवार, इसका क्या अर्थ होता है? क्या अर्थ होता है? जिस पर वार करना कठिन हो, जिसे जीत पाना कठिन हो, जिस देख पाना दूर करना कठिन हो, जिस चीज को दूर करना अपने से दूर नहीं किया जा सकता वो कठिन हो, जैसे मोबाइल। क्या चीज अपने से दूर रखना जिस चीज को मुश्किल हो उसके लिए दुर्विना दुर्निर्वार ये शब्द यूज होता है। तत्सम शब्द है, कौन सा तत्सम शब्द है इसमें ये बताना है। देखिए इसमें तत्सम शब्द है जीर्ण, बी। जीर्ण कैसा है? तत्सम शब्द है। अगहन का तत्सम रूप कौन सा है? अगहन का अग्रहायण, ए होगा आपका विकल्प, अग्रहायण। तद्भव शब्द कौन सा है? तत्सम शब्द, तद्भव शब्द है आपका चौदह, सी विकल्प। अभ्यंतर का तद्भव शब्द है, अभ्यंतर तद्भव भीतर बोलेंगे, बी। करपट का तद्भव डी क्या हो जाएगा? कपड़ा। वह बहुत खाता है। इस वाक्य में बहुत शब्द किस प्रकार का विशेषण है? बहुत किस प्रकार का विशेषण है ये बताना है। देखिए निश्चित नहीं है, निश्चित संख्यावाचक भी नहीं है, तुलनात्मक है नहीं, बहुत तो अनिश्चित है ना, पता ही नहीं कितना, तो डी विकल्प होगा। अनिश्चित परिमाण पर पता चल रही है, अनिश्चित प्रमाणवाचक विशेषण, यानी विकल्प नंबर डी होगा आपका सही। नेक्स्ट है, निम्नलिखित वाक्यों में से वह वाक्य जिसमें गुणवाचक विशेषण का प्रयोग हुआ है। गुणवाचक विशेषण का प्रयोग किसमें हुआ है? गुणवाचक विशेषण का है चारों वाक्य। देखिए नटखट बालक, बालक विशेषता क्या है? वो नटखट है, तो अब ये तो इजी है, ए ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट, सतीश चंचल बालक है। इस वाक्य में चंचल शब्द है, चंचल शब्द कैसा शब्द है? चंचल शब्द देखिए गुण बता रहा है, गुणवाचक विशेषण था ये है, गुणवाचक है चंचल। मानसिक विशेषण किस मूल शब्द से बना है? मानसिक किससे बना हुआ है? मानस से। मानस से क्या बना हुआ है? मानसिक बना हुआ है, ठीक। चारित्रिक विशेषण शब्द का मूल शब्द कौन सा है? चारित्रिक विशेषण, तो इसका चारित्रिक का मूल शब्द हो जाएगा आपका चरित्र। चरित्र से बना है क्या? चारित्रिक, ठीक। चरित्र शब्द क्या है? ये आपका संज्ञा है, इसका विशेषण क्या होगा? चारित्रिक। नेक्स्ट, मीमांसा का सही पर्यायवाची शब्द, मीमांसा का सी है समालोचन। समालोचन का विलोम मीमांसा। बिजली का पर्यायवाची, बिजली का सौदामिनी, ठीक। दामिनी सौदामिनी से बिजली के पर्यायवाची हैं। अट्ठाईस, कौन सा शब्द लक्ष्मी का पर्यायवाची नहीं है पूछा गया है। लक्ष्मी का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? तो देखिए डी ऑप्शन, भारती शब्द लक्ष्मी का पर्यायवाची नहीं, बाकी रमा, कमला और इंदिरा होते हैं लक्ष्मी के पर्यायवाची, तो डी ऑप्शन लक्ष्मी जी के पर्यायवाची भारती नहीं है। कपड़ा का कौन सा पर्यायवाची नहीं है? तो देखिए वस्त्र है, वसन है, पट है, ये सब कपड़ा का वासन, डी विकल्प। वासन शब्द कपड़ा का पर्यायवाची नहीं होता। कौन सा शब्द मेघ का पर्यायवाची नहीं है? मेघ का कौन सा नहीं है? पयोधर, वारिधर, जलधर, डी। ये तो इजी प्रश्न है, डी ऑप्शन हो जाएगा, ठीक। डी ऑप्शन आप दामोदर शब्द आपका मेघ का पर्यायवाची नहीं है। अविभूत का सही विलोम अब बताइए। अवि आविभूत, इसका विलोम, इसका विलोम होगा आपका सी विकल्प, तिरोभूत। आविर्भूत का तिरोभूत होगा विलोम शब्द। क्षणिक का सही विलोम क्या है? क्षणिक का जीवन क्षणिक है, ये होगा शाश्वत, बी। अग्रज का विलोम अनुज, सी सरल है। निम्नलिखित विलोम शब्दों की दृष्टि से एक युग्म गलत है, वह है कौन सा विलोम शब्दों का युग्म गलत है ये बताना है। देखिए मौन का मुखर, बर्बर का सभ्य सही है, शर्म का शर्मनाक सही है, कौन सा गलत है? देखिए अनुचर का परिचर ये गलत है, डी ऑप्शन, डी ऑप्शन आपका अनुचर का परिचर ये गलत है, बाकी ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट आपका होगा, बताया आपको चौंतीस नंबर में आपको ये गलत है आपका अनुचर परिचर। विलोम शब्द में से एक युग्म गलत है, फिर बताना है कि शब्द विलोम शब्दों के युग्म है उसमें एक गलत है, कौन सा? देखिए आच्छादित का अनाच्छादित होगा, परिच्छिन्न नहीं होगा, ये गलत है, सी नंबर, बाकी सही है। सी नंबर ये आपका युग्म जो है विलोम शब्दों का ये गलत है। वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शुद्ध वाक्य, तो ये शुद्ध वाक्य होगा आपका वर्तनी की दृष्टि से कौन सा? ये होगा आपका विवर्त। विवर्त शुद्ध है वर्तनी की दृष्टि से, बाकी अनुग्रहित ग्रह ऐसे लिखेंगे ग्रह, ठीक है। चिन्ह भी गलत है आपका, और विरहिणी होता है डी। विवर्त वर्तनी की दृष्टि से सही है, बाकी शब्द गलत है। नेक्स्ट देखिए अगला है शुद्ध वर्तनी वाले शब्दों का चयन करिए। शुद्ध वर्तनी वाले कौन सा सही होगा? ज्योत्सना कैसे लिखेंगे? ऐसे लिखेंगे डी ऑप्शन वाला, ज्योत्सना। वर्तनी जैसे कौन सा शब्द अशुद्ध है? कौन सा अशुद्ध है? देखिए इसमें सी ऑप्शन ये गलत है, ठीक है। बाकी कोमलांगी सही है, सम्मिलित ऐसे लिखते हैं, अनुग्रहित ऐसे लिखते हैं, ठीक, अनुग्रहित ये आपका इधर भी आया अनुग्रहित ना, तो इसमें ये गलत है। अनु अनुग्रह ग्रह ऐसे लिखना है, ठीक, इसमें ऐसे लिखा था ग्रह, ग्रहित, तो उत्कर्षता गलत है आपका। नेक्स्ट थर्टी नाइन नंबर, निम्नलिखित में से एक वाक्य एक शुद्ध वाक्य है, वह वह है शुद्ध वाक्य बताना है कौन सा शुद्ध वाक्य है चारों में। देखिए पहली बात, वाक्य जब आप पढ़ेंगे, ठीक, हर एक विद्यार्थियों को चाहिए, हर एक विद्यार्थियों को चाहिए, हर एक, तो इस शुरुआती में लग रहा है क्या हर एक नहीं होता, क्या होता है? प्रत्येक होता है। यहीं पे यहीं पे गलती है।
सही वाक्य क्या है आपका? हो जाएगा ए। ठीक है, शुद्ध वाक्य आपका होगा ए। क्या प्रत्येक विद्यार्थी को चाहिए हिंदी में अनेक पुस्तकें पढ़े। ठीक है, अनेक के साथ पुस्तकें पढ़ें। ठीक, ये आपका ए सही है, बाकी हर एक नहीं होना चाहिए। निम्नलिखित में से एक वाक्य अशुद्ध है बताना है चालीस नंबर में। कौन सा अशुद्ध है? अशुद्ध वाक्य बताना है। इसमें मोहन गेहूं पिसवाने चक्की गया था, सही है। निर्धन निर्दय व्यक्ति से मित्रता नहीं करनी चाहिए, भी सही है। अशुद्ध बताना है आपको। और उसके पास, घर के पास एक मिठाई की दुकान है। एक मिठाई के नहीं, मिठाई की एक दुकान है, एक मिठाई नहीं, मिठाई की एक। ठीक है, तो सी विकल्प आपका सही हो जाएगा, मिठाई की एक दुकान है। जिसका कोई शत्रु नहीं जन्मा है, उसका शत्रु ही नहीं पैदा हुआ है, कौन है? उसको कहेंगे अजात शत्रु। अजात शत्रु। खोज करने वाले को क्या कहते हैं? खोज करने वाला, खोज करने वाले को कहते हैं अन्वेषक, ऑप्शन नंबर ए। जिसकी ग्रीवा सुंदर हो, ये तो कई बार आ चुका है, ठीक है, कई परीक्षाओं में आ चुका है। जिसकी ग्रीवा सुंदर हो उसको क्या कहेंगे? उसको कहेंगे सुग्रीव, बी। ठीक है, जिसका अनुभव इंद्रियों द्वारा न किया जा सके, जिसको हम इंद्रियों द्वारा महसूस नहीं कर सकते, वो कौन है? वो हो जाएगा आपका बी, अतीन्द्रिय। क्या अतीन्द्रिय मतलब होता है जिसको हम, हमारी इंद्रियां भी नहीं समझ, जैसे ईश्वर, ईश्वर अतीन्द्रिय है, को हम एहसास कर सकते हैं लेकिन अपने शरीर की इंद्रियों द्वारा उसको नहीं जो है अनुभव कर सकते हैं। अगला नेक्स्ट है आपको सही युग्म का चयन करना है। सही युग, सही युग्म, जो स्त्री अभिनय करे नहीं, व्याकरण जानता हो नहीं, पर लौट कर आया हुआ को क्या कहते हैं? प्रत्यागत, डी ऑप्शन। लौट कर आया हो को हम कहते हैं डी ऑप्शन। क्या प्रत्यागत? प्रत्यागत मीन्स जो लौट कर आया हुआ है। नेक्स्ट है आपका फोर्टी सिक्स, निम्नलिखित में से तत्सम शब्द कौन सा शब्द तत्सम है? तत्सम शब्द है आपका क्या? ओष्ठ। ओष्ठ, ओष्ठ शब्द तत्सम है। परिवाह का तत्सम रूप, परिवाह का तत्सम रूप क्या होगा? ये होगा प्रतिपदा, सी विकल्प सही है। और कैसे प्रश्न आए थे देखिए, निम्नलिखित तत्सम तद्भव शब्दों का संगत युग्म है। सही शब्द तत्सम और तद्भव का सही युग्म कौन सा होगा? ये है आपका सी विकल्प। सी विकल्प में क्या है? परलंग और पलंग। ठीक, निम्नलिखित में से एक तद्भव शब्द है। तद्भव शब्द कौन सा है? तद्भव शब्द ए है आपका, ठीक, आंसू तद्भव है। नेक्स्ट, कपित का तद्भव शब्द है, क्या होगा तद्भव शब्द? ये होगा बी विकल्प। क्या है? कैथा। कैथा को क्या कहते हैं? कपित। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द गुणवाचक विशेषण है? गुण कौन सा है इसमें? 51 में, 51 में गुण कुछ है गुण, ठीक, कुछ शब्द गुणवाचक है, विशेषण है, गुण है, कुछ शब्द नहीं होगा, उचित होगा। क्यों नहीं? क्यों कुछ जो है अनिश्चित गुणवाचक है। सॉरी फॉर दैट, ये कुछ हमने बता दिया आपको, कुछ तो अनिश्चित गुणवाचक है ना, उचित शब्द आपका गुणवाचक बता रहा है, ठीक। तो देखिए हमने बता दिया था ना कुछ, ये है आपका उचित, ठीक। ए फिफ्टी वन का क्या हो जाएगा? फिफ्टी वन का आपका हो जाएगा ए ऑप्शन। उचित शब्द कैसा है? गुणवाचक विशेषण है। अगला है, निम्नलिखित में कौन सा विशेषण संज्ञा के से नहीं बना है? संज्ञा से कौन सा विशेषण नहीं बना है, ये बताना है। अच्छा प्रश्न है, तो इसमें हो जाएगा आपका ए ऑप्शन, श्रीमान, ठीक। किस वाक्य में उत्तमावस्था गुणवाचक विशेषण विशेष का प्रयोग किया गया है? विशेषण विशेष का प्रयोग किसमें किया हुआ है, किस वाक्य में बताना है। तो देखिए इसमें आपको देखेंगे विशेषण और विशेष, कौन सा एक शब्द है जो विशेषण है और कौन किसकी विशेषता वो बता रहा है। विजय, विजय पहलवान नहीं, इतना पानी नहीं, किलोमीटर टमाटर नहीं। देखिए इसमें होशियार है और छात्र है। होशियार कौन है? छात्र। छात्र की विशेषता क्या है? कि वो होशियार है। तो विशेषण विशेष ए होगा आपका। विशेषण वो शब्द विशेषता विशेषता बताए और विशेष जिस चीज़ की विशेषता बताए, यानी कि छात्र की कौन सी विशेषता बता रहा है, वो है होशियार। तो होशियार शब्द विशेषण है, विशेष शब्द क्या होगा? छात्र। शौर्य किस मूल शब्द से बना हुआ है? शौर्य ये बना हुआ है सूरज से बना है शौर्य। कौन सा शब्द विशेषण है? विशेषण कौन सा शब्द है? ये आपका अग्नि, अग्नि से बना है अग्नि। आकाश का पर्यायवाची, तो आकाश का पर्यायवाची आपका हो जाएगा बी। मंडली नहीं होगा, सहकार नहीं, प्रभा नहीं, शून्य। शून्य आकाश को शून्य भी कहते हैं। सोना का पर्यायवाची, सोना, कनक, कनक, सरल प्रश्न है डी। उसके प्राण पखेरु उड़ गए, इस वाक्य में पखेरु शब्द किसका पर्यायवाची है? पखेरु शब्द किसका पर्यायवाची है? खूब प्रयोग करते हैं हम लोग। प्राण पखेरु, जो पक्षी थे ना वो उड़ गए, पक्षी उड़ गए, तो पखेरु किसके लिए? पक्षी के लिए आया है।
नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित कौन सा शब्द चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है? चंद्रमा का कौन सा नहीं है पर्यायवाची? देखिए सुधांशु है, सुधाकर है, सुधासल है, डी सलिल। सलिल शब्द ये आपका चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा आपका। माता का पर्यायवाची कौन सा नहीं है? माता का जननी बोलते, अम्बा बोलते, अम्ब बोलते हैं। साठ नंबर जो ये बी है ना, बी अम्बु, अम्बु, ये माता का पर्यायवाची नहीं है, ठीक। तो चलिए विद्यार्थियों, हमने आपको साठ प्रश्न वो बताए जो 2020 की प्री में RO/ARO में आए हुए थे, ठीक। हिंदी का जो लेवल है वो टफ है, अच्छे खासा लेवल है उसका, ठीक है। हिंदी में जनरली स्टूडेंट निकाल लेते हैं अच्छे खासे प्रश्न, स्कोरिंग सब्जेक्ट है, हम्म, लेकिन कुछ क्वेश्चन इसमें RO/ARO में टफ लेवल आएगा, ठीक। तो आप तैयारी किए तो रहिए क्वेश्चन हम आपको पहले प्रैक्टिस सेट करा देंगे पिछले दस पाँच सालों के, ठीक है, जितना हो सकता है अधिक से अधिक, ताकि आपको आइडिया हो जाए कैसे क्या प्रश्न आ रहे हैं। जुड़े रहिए चैनल से हमारे A R O R O A R के बैचेस के लिए, और कैसा लग रहा है कमेंट करके और ज़रूर बताइए आप। फिर मिलते हैं, नमस्कार।